नमस्कार, कक्षा 10 अध्याय 14 सांख्यिकी, प्रश्नावली 14.3 प्रश्न 5 हम करने जा रहे हैं। निम्नलिखित सारणी 400 नियॉन लैंपों के जीवन कालों को प्रदर्शित करती है। इस सारणी में बाईं तरफ हमें दिए गए हैं लैंपों के यानी बल्बों के जीवन काल, जैसे 1500 से 2000 घंटों तक 14 लैंप, 2000 से 2500 घंटों तक 56 लैंप, 2500 से 3000 घंटों तक 60 लैंप, इस प्रकार से। एक लैंप का माध्यक जीवन काल ज्ञात कीजिए। तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है बच्चों, इसमें हमें माध्यक जीवन काल निकालना है यानी माध्यक निकालना है, सारणी हमें दी गई है। तो सबसे पहले हम इस सारणी को यहाँ पर अरेंज करते हैं, जैसे हम पिछले क्वेश्चंस में करते रहे हम इसमें भी माध्यक निकालेंगे। उससे पहले हम यहाँ पर संचयी बारंबारता निकालेंगे। देखिए सबसे ऊपर वाले खाने पर जीरो प्लस चौदह बराबर चौदह, सबसे ऊपर वाले खाने में जो होता है बारंबारता में वही संचयी बारंबारता में भी होता है। इसके बाद चौदह में छप्पन प्लस करने पर हमें प्राप्त होगा चौदह प्लस छप्पन सत्तर। इसी प्रकार सत्तर में साठ प्लस करने पर हमें प्राप्त होगा एक सौ तीस। उसके बाद एक सौ तीस में छियासी प्लस करने पर हमें प्राप्त होगा दो सौ सोलह। दो सौ सोलह में चौहत्तर प्लस करने पर हमें प्राप्त होगा दो सौ नब्बे। दो सौ नब्बे में बासठ प्लस करने पर हमें प्राप्त होगा तीन सौ बावन और तीन सौ बावन में अड़तालीस प्लस करने पर हमें प्राप्त होगा चार सौ। तो ये हमने बच्चों संचयी बारंबारता ज्ञात कर ली है। अब माध्यक निकालने के लिए सबसे पहला जो स्टेप है वो है n बटा दो। आइए हम n बटा दो निकालते हैं। तो देखिए कुल बल्बों की संख्या है 400, तो n हो गया 400, तो n बटा दो होगा 400 को 2 से भाग कर देंगे तो 400 को 2 से भाग करने पर हमें प्राप्त होगा 200। इसका मतलब n बटा दो प्राप्त हुआ हमें 200। अब हम संचयी बारंबारता में देखेंगे कि 200 कहाँ आएगा। देखिए पहले, सबसे पहले संचयी बारंबारता है 14, हमें चाहिए 200, यानी हमें और आगे जाना है। दूसरी संचयी बारंबारता है 70, हमें और आगे जाना है। तीसरी बारंबारता है 130 तक, इससे हमें और भी आगे जाना है। और अगला है 216, इसका मतलब जो हमारा n बटा दो दो सौ है वह हमें इस वर्ग में प्राप्त होगा।
जो कि है 3000 से 3500 वाला, यही हमारा माध्यक वर्ग होगा। तो माध्यक वर्ग की निचली सीमा यानी L वो होगी 3000। माध्यक वर्ग से पिछली संचयी बारंबारता वो होगी 130 यानी CF। माध्यक वर्ग वाली बारंबारता यानी कि F बराबर होगी छियासी के और H बराबर होता है वर्ग माप के, और वर्ग माप है किसी भी वर्ग के ऊपरी सीमा में से निचली सीमा को माइनस कर देना। तो 3500 में से 3000 माइनस करने पर हमें प्राप्त होगा 500। इसका अर्थ है H हो गया 500। आइए इन सभी वैल्यूज को हम माध्यक के सूत्र में रखते हैं। देखिए माध्यक का सूत्र है L plus N बटा दो माइनस सी एफ बटा F गुना H। L की जगह आ जाएगा 3000 प्लस N बटा दो की जगह 200 माइनस सी एफ की जगह 130 बटा F की जगह 86 गुना H की जगह है 500। तो देखिए 3000 प्लस अंश में 200 में से 130 माइनस करने पर हमें प्राप्त होगा 70, नीचे है बटा छियासी गुना 500। बच्चों अगले स्टेप में ध्यान से देखेगा, 70 को 500 से गुना करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा सात पांच पैंतीस और पीछे तीन जीरो यानी पैंतीस हजार। और पैंतीस हजार को जब छियासी से भाग कर देंगे, क्योंकि नीचे हर में छियासी है, पैंतीस हजार को जब छियासी से भाग करेंगे तो हमें प्राप्त होगा चार सौ छह दशमलव नौ आठ और उससे पहले है हमारे पास तीन हजार। और तीन हजार में जब चार सौ छह दशमलव नौ आठ को हम प्लस करेंगे तो हमें प्राप्त होगा तीन हजार प्लस चार सौ, तीन, चार सौ छह, तीन हजार चार सौ छह दशमलव नौ आठ। तो आपने देखा हमने माध्यक के सूत्र के जरिए माध्यक प्राप्त किया है तीन हजार चार सौ छह दशमलव नौ। तो ये है हमारा माध्यक तीन हजार चार सौ छह दशमलव नौ आठ। हमें क्या ज्ञात करना था? माध्यक जीवन काल, जो कि आ गया है तीन हजार चार सौ छह दशमलव नौ आठ घंटे। यही हमें ज्ञात करना था कि एक लैंप का माध्यक जीवन काल कितना होगा, तीन हजार चार सौ छह दशमलव नौ आठ घंटे। आशा करता हूं इस वीडियो के माध्यम से हमने जो एक लैंप का माध्यक जीवन काल निकाला है यह आपको अच्छे से समझ आया होगा। धन्यवाद।